Hello all, welcome to my channel Para Info World. आज हम लोग डिस्कस करेंगे इस वीडियो में Appointments के बारे में, जो भी मेजर मेजर Appointments हुई अप्रैल महीने में उसको हम डिस्कस करेंगे। और ये एक्चुअली Monthly Current Affairs का ही एक भाग है। पहला ये पार्ट तीन हो गए हमारे Monthly Current Affairs अप्रैल के। पहला पार्ट था जनरल क्वेश्चंस, लेकिन जनरल टॉपिक के क्वेश्चन, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, लेकिन जनरल टॉपिक्स पे। दूसरा एक्सक्लूसिवली Coronavirus के इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस थे। और तीसरा पार्ट अभी ये जो है Appointments, जो कि अप्रैल महीने में हुई है, मेजर मेजर Appointments, और ये नेशनल और इंटरनेशनल दोनों भी, भारत के भी और भारत के बाहर के भी जो Appointments है, मेजर Appointments, वो हम डिस्कस करेंगे। तो चलिए पहला देखते हैं, who has become new managing director of Sundaram Home Finance. Sundaram Home Finance के नए प्रबंध निदेशक कौन बने हैं? तो उनका नाम है D Lakshmi Narayanan. A correct answer है। तो पूर्व प्रबंध निदेशक कौन थे? तो श्रीनिवास आचार्य थे, अभी वो चेंज हो गए। तो सुंदरम होम फाइनेंस के चेयरमैन कौन है, अध्यक्ष कौन है? तो टी टी श्रीनिवास राघवन है, जिसका इस कंपनी का हेडक्वार्टर है चेन्नई में। ये ये बातें ख्याल में रखनी ज़रूरी है। अभी नेक्स्ट है, which of the following is the chairman of science and technology empowered committee. निम्नलिखित में से कौन विज्ञान और प्रौद्योगिकी अधिकार समिति का अध्यक्ष है? तो उनका नाम है Vinod Paul. A correct answer है। और भारत सरकार ने इस समिति का संगठन किया है, और science and technology empowered committee. और कोविड नाइन्टीन के are and D पर शीघ्र निर्णय लेना ये पहला तो उसका मेन उद्देश्य है। और समिति के अध्यक्ष कौन है, ऐसा अगर क्वेश्चन रहा तो तो नीति आयोग के सदस्य विनोद पॉल है और उनके साथ के विजय राघवन है। यही क्वेश्चन हमारा हमारा है, ठीक है। तो ऐसा भी क्वेश्चन हो सकता है कि ये science and technology empowered committee किसके लिए है, तो कोविड नाइन्टीन के are and D पर शीघ्र निर्णय लेना ये उसका मेन उद्देश्य है। नेक्स्ट है, who has been appointed as the chairman of NASSCOM for two zero two zero two one, दो हज़ार बीस इक्कीस के लिए है, ठीक है। दो हज़ार बीस इक्कीस के लिए नैस्कॉम के अध्यक्ष के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो उनका नाम है U B Praveen Rao. A correct answer है। तो U B Praveen Rao कौन है, तो उनके बारे में देखते हैं। इन्फोसिस के मुख्य परिचालन अधिकारी है, चीफ ऑपरेटिंग ऑफिसर इन्फोसिस। और अभी नैस्कॉम की उपाध्यक्ष कौन बनी, वाइस चेयरपर्सन, तो उनका नाम है रेखा एम मेनन। और रेखा एम मेनन कौन है, तो chairman and senior managing director of Accenture India. तो ये है चेयरमैन बने हैं you U B Praveen Rao, और चेयरपर्सन वाइस चेयरपर्सन कौन बनी है, तो वो रेखा एम मेनन बनी है। चलिए और इसके बारे में क्या है इन्फॉर्मेशन देखते हैं। तो नैस्कॉम क्या है, तो National Association of सॉफ्टवेयर एंड सर्विसेज कंपनीज है, जिसके चेयरमैन अभी बने हैं यूबी प्रवीण राव। हेडक्वार्टर है नई दिल्ली में और स्थापना हुई थी एक मार्च उन्नीस सौ अट्ठासी में और जिसके संस्थापक है देवांग मेहता और नंदन नीलकेनी। तो नैसकॉम एक सॉफ्टवेयर रिलेटेड एसोसिएशन है, software and services companies related association है। चलिए, who has been appointed as M D and C E O of Bharti AXA Life Insurance? Bharti AXA Life Insurance के एम डी और सी ई ओ के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो वो है पराग राजा। डी करेक्ट आंसर है। तो नियुक्ति भारतीय बीमा विनियामक और विकास प्राधिकरण से अपेक्षित अनुमोदन के अधीन है। The appointment will be subject to the requisite approval from I R D A I. I R D A क्या है? तो Insurance Regulatory and Development Authority of India है। और विकास सेठ की जगह भी पराग राजा लेंगे। अभी विकास सेठ है, उनकी जगह पे बाद में पराग राजा बनेंगे M D and C E O Bharti AXA Life Insurance. ये भारती एक्सा क्या है? तो बीमा कंपनी भारती एंटरप्राइजेस और बहुराष्ट्रीय बीमा कंपनी एक्सा के बीच एक कोलैबोरेशन है। ठीक है, ये ये भारती एंटरप्राइजेस और मल्टीनेशनल इंश्योरेंस कंपनी एक्सा, इनका जॉइंट वेंचर है Bharti AXA Life Insurance. Who has been appointed as ambassador of W W F India for Environmental Educational Program? W W F India के पर्यावरण शिक्षा कार्यक्रम के लिए एम्बेसडर के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो उनका नाम है Viswanathan Anand. C correct answer है। तो विश्वनाथन आनंद कौन है? तो आपको सबको पता ही है, पांच बार वो विश्व शतरंज चैंपियन रह चुके हैं, चेस चैंपियन। और डब्ल्यू डब्ल्यू एफ के बारे में भी हम देखते हैं वो क्या है, तो वर्ल्ड वाइड फंड है, जिसका मुख्यालय है ग्रैंड स्विट्जरलैंड में और स्थापना हुई थी उन्नीस उनतीस अप्रैल नाइनटीन सिक्सटी वन में, उन्नीस सौ इकसठ में, जिसके निदेशक है मार्को लेबर्टिनी। और डब्ल्यू डब्ल्यू एफ इंडिया की स्थापना अगर ऐसा क्वेश्चन रहा तो उन्नीस सौ उनसत्तर में हुई थी, नाइनटीन सिक्सटी नाइन में। और करंट अध्यक्ष डब्ल्यू डब्ल्यू एफ इंडिया के हैं श्री जमशेद एन गोदरेज। ठीक है, तो डब्ल्यू डब्ल्यू एफ इंडिया क्या है? वर्ल्ड वाइड फंड है और यह भी जो विश्वनाथन आनंद बने एनवायरमेंटल एजुकेशन प्रोग्राम के एम्बेसडर बने हैं। Next, which Indian American has been appointed to the United States top science board? किस भारतीय अमेरिकी को अमेरिका के शीर्ष विज्ञान बोर्ड पे नियुक्त किया गया है? तो उनका नाम है Sudarshanam Babu. B correct answer है।
अमेरिकी राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप द्वारा नियुक्त की गई है। यह छः साल के कार्यकाल के लिए राष्ट्रीय विज्ञान बोर्ड के सदस्य है, मतलब अभी बने हैं नेशनल साइंस बोर्ड के। और बाबू प्रतिष्ठित ओक रीजनल नेशनल लेबोरेटरी से है। ओक रिज नेशनल लेबोरेटरी एक फेम प्रेस्टिजियस इंस्टीट्यूट है, उसमें ये है बाबू मिस्टर बाबू। और अभी उनको अमेरिका के शीर्ष विज्ञान बोर्ड जो कि नेशनल साइंस बोर्ड है उस पर लिया है सदस्य के रूप में। Who is appointed as the secretary to the President Shri Ramnath Kovind? Ramnath राष्ट्रपति श्री रामनाथ कोविंद के सचिव के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो उनका नाम है कपिल देव त्रिपाठी। ए करेक्ट आंसर है। तो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की अध्यक्षता में मंत्रिमंडल की नियुक्ति समिति ने ये नियुक्ति की है। The appointment committee रहती है ये, जिसके हेड जो है प्राइम मिनिस्टर रहते हैं। तो कैबिन नरेंद्र मोदी जी प्राइम मिनिस्टर हैं, तो appointment committee of the cabinet उसने ये नियुक्ति की है। और ये नियुक्ति जो है कॉन्ट्रैक्ट बेसिस पे है, अनुबंध के आधार पर है, राष्ट्रपति के कार्यकाल तक है। और ये कौन है मिस्टर त्रिपाठी? तो ये असम मेघालय कैडर के उन्नीस सौ अस्सी बैच के आई ए एस अधिकारी है, सेवानिवृत्त। और वर्तमान में वह सार्वजनिक उद्यम चयन बोर्ड के अध्यक्ष है, Chairman of Public Enterprises Selection Board. Next है who has been appointed as the head of National Shipping Board? National Shipping Board के प्रमुख के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो उनका नाम है मालिनी शंकर। डी करेक्ट आंसर है। तो केंद्र सरकार द्वारा नेशनल शिपिंग बोर्ड का पुनर्गठन किया गया है अभी। और ये बोर्ड क्या है? तो this board is the highest advisory board for Indian shipping. भारतीय शिपिंग के लिए सर्वोच्च सलाहकार निकाय है। और बोर्ड कंप्राइजेस सिक्सटीन मेंबर्स, सोलह सदस्य शामिल है बोर्ड में। मालिनी मालिनी कौन? तो शिपिंग की पूर्व महानिदेशक है, डायरेक्टर जनरल ऑफ शिपिंग रह चुके हैं मालिनी। Who has been appointed as the Central Vigilance Commissioner recently? हाल ही में केंद्रीय सतर्कता आयुक्त के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो उनका नाम है ए संजय कोठारी जी। उनको सेंट्रल विजिलेंस कमिश्नर के रूप में नियुक्त किया गया है। तो ये क्या है सेंट्रल विजिलेंस कमिश्नर कमीशन? तो ये भ्रष्टाचार विरोधी निगरानी दल है, भारत का जो एंटी करप्शन वॉचडॉग है सेंट्रल विजिलेंस कमीशन। और यह रा, वह राष्ट्रपति के सचिव है। उन्नीस सौ अठहत्तर के बैच के हरियाणा केडर के आई ए एस अधिकारी है कोठारी जी। और उन्होंने पच्चीस अप्रैल दो हज़ार बीस को शपथ ली।
Kothari के नाम की सिफारिश प्रधानमंत्री की अध्यक्षता में उच्च स्तरीय चयन पैनल द्वारा की गई थी। ये सब इस पे हर एक के पे अलग अलग क्वेश्चन हो सकते हैं कि उन्होंने कभी शपथ ली कोठारी जी ने as a central vigilance commissioner, तो उन्होंने पच्चीस अप्रैल को शपथ ली। वो कौन से कैडर के अधिकारी है, तो उन्नीस उन्नीस सौ अठहत्तर बैच के हरियाणा कैडर के आई ए एस अधिकारी है। ऐसे अलग अलग क्वेश्चन हो सकते हैं, इसलिए ये सब इन्फॉर्मेशन ख्याल में रखना बहुत ज़रूरी है। तो आज की इस अपॉइंटमेंट की वीडियो में इतना ही। जैसे मैंने बताया ये पूरे अप्रैल महीने के मेजर Appointments हमने कवर किए, लेकिन इसके अलावा भी Monthly Current Affairs के हमारे अलग अलग पार्ट्स है, जैसे कि पार्ट वन है जनरल टॉपिक के इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस, दूसरा पार्ट है कोरोना वायरस के इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस, और तीसरा ये जो पार्ट है Appointments का और इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस है। तो आप तीनों भी वीडियोस अच्छी तरह से देखिए और ख्याल में रखिए। मैंने अलग अलग इसलिए किए क्योंकि वीडियो की लेंथ कम हो जाएगी और दूसरा स्पेसिफिक टॉपिक पे आपको ख्याल में रखने के लिए इजी बनेगा। सो प्लीज़ लाइक कीजिए और शेयर भी कीजिए, और अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया रहेगा तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस भी कीजिए। So thank you very much.